असलाव अलेकूं उर्दू रोजाना यूटीव चैनल में आपको खुशामदेद कहती हूँ मेरे चैनल उर्दू रोजाना को सब्सक्राइब कीजे वीडियो को लाइक और शेयर कीजे और साथ में दी हुई घंटी में भी किलिक करें ताके मेरी हर नई आने वाली वीडियो आ अलफास माइने और उसके जुमले पढ़ेंगे अलफास जुमले आते हैं पेपर में लेकिन आप लोगों की असानी के लिए अलफास के माइने लिग दिये हैं जब आप लोगों को अलफास के माइने बता होंगे तो आप लोग अपने तौर से अच्छे जुमले भी बना सके ठीक है लेकिन मैंने यहां पर जुम्ले लिखती हैं उसको पढ़ लेते हैं आप चाहें तो यह याद कर लीजेगा वरना आपके जहन में आ रहा है अच्छा से अच्छा जुम्ला बनाना चाहें वह आप बना सकते हैं ठीक है पहला जो अरफास है वो है खौब गफलत यह लिखावा है खौब गफलत इसका मतलब है बेखबरी की हालत बेपरवा ठीक है अब इसका जुम्ला क्या बनाया है हमने सरसेद अहमेद खान ने अपनी खौब को तालीम का शौर देकर खौब गफलत से बेदार किया है आप लोग कुछ और भी बना सकते हैं कि आपके पास खौब गफलत के माइने हैं या आप समझ जिए हैं कि इसके माइने बेपरवा होना है और बेखबरी की हालत है तो आप अगर चाहिए तो कुछ अपने तोड़ से अपने जहन से भी अच्छा इससे भी जाद अच्छा ज आप चाहिए तो अपनी मर्दी से बना लीजे कोई जुम्ला नशेब फराज नशेब फराज का मतलब है हालात में तबदीली होना नपा नुखसाल कि आप लोगों को नजर आ रहा होगा नशेब फराज हालात में तबदीली होना नपा नुखसाल इस पे हमने क्या जुम्ला दवा पदेशानी में कोई ऐसी बात या कोई ऐसा अमल करना जिस से इंसान की परेशानी दूर हो जाए ठीक है तो हमने इसका क्या जुम्ला बनाया है सबर और नमाज से मदद हासिल करना ये हर दर्द की दवा है ठीक है इसके बाद है महीनत का फल महीनत का फल का मतलब है महीनत का सिला उजरत मवाज़ा. इसका हमने जुम्ला बनाए है, दिल उ जान से महनत करो, महनत का फ़ल एक रोज जरूर मिलता है. तसली उ तश्पी इसका मतलब है, इत्मिनान दिलाना दिलासा देना. ठीक है, नाउमीद दिलों को तसली देना तसली तशप्पी देना इंसारियत है कठन घड़ी कठन घड़ी का मतलब होता है मुश्किल वाक्त और इसका हमने जुमला बनाया है दोस्त वही अच्छा होता है जो हर कठन घड़ी में आपका साथ दे ठीक है यह आप लोग के असानी के लिए मैंने इसके माइने लिए भी लिग दूधिये हैं और आप लोग जो है व अपनी एक कॉपी बना लिजए उर्दो की और उसमें यह तमाम चीज़ें नोट कर लिए पेपर के खरीब तो आप लोगं के पास जो है अच्छा सा नोट बने होंगे आप लिए लिए यहां से अब नेक्स विडियो मे मैं आप लोगों के लिए सवालात के जवाबाद लेकर आओंगी फिर हम जिम्रों की तश्रीफ पढ़ेंगे और जब ता के लिए मुझे इजाज़त देजे अल्ला हाफिज झाल